गाइस, क्या आपको पता है 1 बीघा में कितना मीटर होता है? और आप सोच रहे हो कि मैं 10 बीघा खेत में अपने कितना बंडल तार लगवाऊं। लेकिन सबसे पहले ये जानते हैं कि 1 बीघा में मीटर होता कितना है। लेकिन अगर आप लोग शॉर्ट में ढूंढने के लिए गूगल पे सर्च करने जाते हो तो आपको कुछ ऐसा पिक देखने को मिलता है। इसमें ये लिखा है कि अलग अलग स्टेट में जो 1 बीघा का मीटर होता है वो अलग अलग होता है। तो इस वीडियो में हम लोग यूपी के बारे में जानेंगे, क्योंकि अधिकतर लोग इस चैनल पे जो आते हैं वो यूपी के ही आते हैं, जो मुझे अपने एनालिटिक्स पे देखने को मिलता है। तो अगर आप लोग किसी अलग स्टेट पे हो तो मुझे कमेंट में बताना, कभी दूसरे वीडियो में बात कर लेंगे उसके बारे में। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो यूपी का अगर 1 बीघा का मैं सबसे पहले आपको स्क्वायर फुट बताऊं तो 27,000 स्क्वायर फुट होता है। स्क्वायर फुट की मैं बात कर रहा हूं, ठीक है। आप ये गूगल पर भी सर्च कर सकते हो या आपके जो भी मोबाइल में कैलकुलेटर है उसमें एक एरिया का ऑप्शन होता है सेटिंग में, वहाँ से जाकर आप देख सकते हो कि 1 बीघा में कितना स्क्वायर फुट होता है। अब वही अगर हम मीटर में देखें तो 2508.382 स्क्वायर मीटर होता है। 2500 स्क्वायर मीटर को अगर हम मीटर में देखें एक तरफ का तो लगभग 625 मीटर आता है। आप इसको 4 से डिवाइड कर सकते हो, आपको पता चल जाएगा। तो अगर आप 1 कुंटल तार लेते हो, यानी कि लगभग 4 बंडल आता है। अगर 25 किलो का एक बंडल है तो 4 बंडल में आपका 1 कुंटल कंप्लीट हो जाएगा, तब जाकर आपका 1 बीघा तार लग पाएगा। वो भी अगर आप लेयर वाइज लगाते हो, 3 लेयर लगाते हो तो जाकर कंप्लीट हो पाएगा। लेकिन आप ज़्यादा लेयर वाइज लगाना चाहते हो, यानी कि ज़्यादा लाइन लगाना चाहते हो, लाइन का मतलब हो गया जैसे अधिकतर लोग 3 लगाते हैं, 1 2 3 लगाते हैं, जैसे कि कोई ना नीचे से जा पाए, ना बीच से जा पाए, ना ज़्यादा ऊपर छलांग लगा के जा पाए। लेकिन अब आपका थोड़ा सा आपको पता है कि जो हमारे खेत के आसपास जो जानवर हैं वो ऊपर से कूद कर चले जाते हैं, तो आपको लगभग और ज़्यादा लेयर लगाना होगा और थोड़ा लंबाई तक लगाना होगा, तो 3 लेयर में नहीं हो पाएगा, उससे बीच से निकल जाएंगे। तो आप अगर 6 या 7 लाइन लगवाना चाहते हो या 5 लाइन भी लगाना चाहते हो तो लगभग आपको 1 बीघा के लिए 6 या उससे ज़्यादा बंडल लेना पड़ेगा। अगर मैं एक अप्रॉक्स बताऊं, अगर 25 किलो का बंडल है तो आप लगभग 8 बंडल लेना, तब जाकर आपका 1 बीघा एरिया कंप्लीट। एक बात और जान लो कि 1 किलो में जो तार पहुंचता है, जैसे कि अब मैं भी जो ये वाला वीडियो, ये पहले ये वीडियो देखो, इसमें जो तार हमें देखने को मिल रहा है ये एकदम प्लेन है, इसमें कोई गत्ता वत्ता नहीं लगा है, जो अधिकतर आपको मार्केट में देखने को मिलेगा। इसमें अगर आप मीटर नापोगे तो 1 किलो में 12 से 13 मीटर चढ़ता है, ना इससे ज़्यादा चढ़ेगा और ना 12 से कम रहेगा, ठीक है। अगर कोई भी आपको ये कहकर दे रहा है कि 1 किलो में 15 मीटर तक जाता है तो बिल्कुल भी उसकी बात मत मानिएगा, वो सिर्फ आपको बेचने के लिए कह रहा है।
बस इतना आप सोच कर चलना कि 1 किलो में 12 से 13 मीटर चढ़ता है। और आपको जैसे भी अपने खेत में आपको पता है कि हमारे खेत की लंबाई इतनी है, तो आप उस हिसाब से उस बंडल को ले सकते हो, क्योंकि आपको पता चल गया कि 1 किलो में 12 से 13 मीटर होता है, तो आप उसको कैलकुलेट करके बंडल खरीद सकते हो। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन था, इसको ध्यान रखना।
तो आज के इस वीडियो में तो हम लोगों ने जाना कि 1 bigha में कितना मीटर होता है। अब अगली वीडियो देखो इसके बाद आती है या इस वीडियो के किसी और दो वीडियो के बाद आती है, उसमें हम लोग जानेंगे कि 1 एकड़ में कितना मीटर होता है और उसके लिए हम क्या कर सकते हैं। तो वीडियो में बने रहो, मतलब यहाँ तक तो अगर आ गए हो तो लाइक कर देना, चैनल पे पहली बार आए हो तो Subscribe कर देना और नेक्स्ट वीडियो के लिए इंतज़ार करो। और अगर आप लोग हमारी पुरानी वीडियो नहीं देखे हो तो उसको ज़रूर देख लेना। बहुत सारे तार के बारे में मैंने आपको बताया हुआ है जो आपको ख़रीदने में मदद करेगा कि कौन सा तार आपको ख़रीदना चाहिए और कौन सा तार आपको नहीं ख़रीदना चाहिए। तो बस मिलता हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।